Hello friends, welcome to our channel Learning Notebook. In today's video, we will do English chapter Good Habits and Bad Habits, यानी अच्छी आदतें और बुरी आदतें। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन सी ऐसी हैबिट्स हैं जो हमें डेवलप करनी चाहिए और कौन सी ऐसी हैबिट्स हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, वो हमें बिल्कुल भी अपनानी चाहिए ही नहीं। So let's start with a very beautiful poem about good habits and bad habits. The title of this poem is Super Manners. I have super manners, yes I do. I say please and thank you too. So I have super manners. Super manners mean good manners. तो आज इस पोएम से हमें ये पता चलेगा कि कौन-कौन सी गुड मैनर्स होती हैं। वो कहता है I say please and thank you too. तो प्लीज और थैंक यू बोलना गुड मैनर्स होती हैं। जब हमें किसी से कोई रिक्वेस्ट करनी है तो हमें उनको प्लीज कहना चाहिए, और अगर किसी ने हमें कुछ दिया है या हमारी कोई हेल्प करी है then we should say thank you. When I play with friends I like to share, that's the way I show I care. वो कहता है कि जब वो अपने फ्रेंड्स के साथ खेलता है तो वो चीज़ों को उनके साथ शेयर करता है। तो ये भी एक गुड मैनर है फ्रेंड्स। जब हम अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ, अपने भाई बहन के साथ खेलते हैं तो हमें अपने टॉयज को, अपनी चीज़ों को उनके साथ शेयर करना चाहिए। और इसी तरह से हम शो करते हैं कि हम केयर करते हैं उनके लिए। जब हम अपनी टॉयज, अपनी चीज़ें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करते हैं तो हम ऐसे शो करते हैं that we care for them. ठीक है, so it's a very beautiful poem about super manners और good manners. So now let us start with our chapter. Let us understand about good and bad habits. When we get up in the morning, we should brush our teeth. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले we are going to understand about good habits. तो कौन-कौन सी वो अच्छी आदतें हैं जो हमें अपनानी चाहिए, अपने अंदर हमें डेवलप करनी चाहिए। तो हम अपना जैसे मॉर्निंग से स्टार्ट करेंगे कि हमारा रूटीन कैसा होना चाहिए, क्योंकि हैबिट्स वही होती हैं जो हम डेली में अपने डेली रूटीन में अपना ले, वो हमारी बन जाती हैं गुड हैबिट्स। तो हम ऐसे ही अपना रूटीन सेटअप करते हैं कि जब हम मॉर्निंग में उठते हैं तो हमें अपने टीथ ब्रश करने चाहिए। आई एम श्योर आपके पेरेंट्स, आपके ग्रैंड पेरेंट्स सभी आपको बोलते होंगे कि सुबह उठ गए हो तो जाओ सबसे पहले अपने टीथ ब्रश करो। तो ये हमें करना चाहिए that we should brush our teeth in the morning.
Also, before going to bed at night, we should not forget to brush our teeth. और इसी तरह से friends, when we go to sleep at night, before that we should brush our teeth. So it means कि हमें दिन में से टू टाइम्स अपने टीथ ब्रश करने चाहिए। Firstly, when we get up in the morning and secondly, before going to sleep at night. इससे क्या होगा? This will wash away all the germs and keep our teeth clean. So why is it necessary for us to brush our teeth? जिससे कि जब हम ब्रश करते हैं तो जो जर्म्स हैं हमारे वो सारे वॉश हो जाएं और हमारे दांत साफ रहें और बिल्कुल ठीक रहें। जर्म्स क्या होते हैं? जर्म्स मीन्स ऐसे कीटाणु जो हमें बीमार कर सकते हैं। यहाँ पे we are, we are talking about the germs which will harm our teeth. अगर हम अपने, अ, ब्रश नहीं करेंगे प्रॉपरली अपने टीथ की तो जर्म्स पैदा होंगे और वो हमारे टीथ को खराब कर देंगे। What do we do after we have brushed our teeth? तो फ्रेंड्स, ब्रश करने के बाद हम क्या करते हैं? नेक्स्ट हमारी एक्टिविटी होती है that we go to the bathroom. हम बाथरूम जाते हैं। We should never forget to flush after using the toilet. So after brushing our teeth हम बाथरूम जाते हैं। वहां पे हम क्या करते हैं? वहां पे हम टॉयलेट यूज करते हैं। तो नेक्स्ट जो वो हैबिट बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमें कभी भी भूलना, फ्लश करना नहीं भूलना चाहिए। टॉयलेट यूज करने के बाद हमें फ्लश करना चाहिए, राइट? जैसे कि ये बच्चा कर रहा है, हमें फ्लश जरूर करना चाहिए आफ्टर यूजिंग द टॉयलेट। फिर नेक्स्ट है we should never keep our room untidy. Yes, this is also very necessary कि हम अपने रूम को हमेशा साफ रखें। हमें कभी भी उसको गंदा नहीं रखना चाहिए। अनटाइडी मतलब गंदा, कि वो दिखे कि भाई सारी चीजें इधर उधर फैली हुई हैं, ऐसे नहीं रखना चाहिए। हमें प्रॉपरली जो चीजों की जगह है वहां पे उनको रखना चाहिए। जैसे कि आप इधर ये देख सकते हैं रूम, इट इज टाइडी, ये बिल्कुल साफ सुथरा है, जो चीज जहां होनी चाहिए वहां है, राइट? तो ऐसे होना चाहिए हमारा room, it should never be untidy. तो इसकी शुरुआत हम दिन से, सुबह सुबह से कैसे कर सकते हैं? That we should always fold our covering after using and keep it in place. तो मॉर्निंग में आप इसकी शुरुआत कर सकते हैं, जो आप अपनी कवरिंग यानी जो आप, अ, ब-, ओढ़ कर जो चीज सोते हैं उसको आप फोल्ड करिए। When you get up in the morning you should fold that covering और उसको उसकी जगह पर रखिए, ठीक है। Now next, take a bath and get ready for school. After this we should have breakfast. तो अब टॉयलेट करने के बाद हमें क्या करना चाहिए? हमें नहाना चाहिए। टेक अ बाथ यानी हमें नहाना चाहिए और अपने स्कूल के लिए रेडी होना, हो जाना चाहिए। और फिर उसके बाद रेडी होने के बाद हमें ब्रेकफास्ट करना चाहिए। ब्रेकफास्ट यानी जो हम नाश्ता करते हैं, जो हमारी मॉर्निंग की पहली मील होती है उसे हम कहते हैं ब्रेकफास्ट।
We should always eat healthy food so that our body remains active throughout the day. तो हमें हमेशा हेल्दी फूड खाना चाहिए जिससे कि हमारी बॉडी जो है वो एक्टिव रहे, हम लेजी फील ना करें। देखिए हेल्दी फूड और जंक फूड में फ़र्क होता है। जंक फूड अगर हम खाते हैं, जैसे कि हम ज़्यादा पिज़्ज़ा, बर्गर, ये ऐसी ऐसी चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, तो हमारी जो बॉडी होती है वो लेजी होती चली जाती है, वो एक्टिव नहीं रहती, ठीक है। पर जब हम हेल्दी फूड खाते हैं, जैसे कि हम अपनी डाइट में फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, दाल, पल्सेस, ये सब इंक्लूड करते हैं, तो हमारी बॉडी एक्टिव रहती है। तो यही बताया जा रहा है इधर भी। And once breakfast is finished, we should always keep the plate in the sink. और जब हमारा ब्रेकफास्ट फिनिश हो गया है तो हमें अपनी प्लेट सिंक में रखनी चाहिए, यानी जो किचन में सिंक होता है हमें अपनी प्लेट ले जाकर वहां रखनी चाहिए। और फ्रेंड्स, ये सिर्फ ब्रेकफास्ट के लिए नहीं है, ये बात, ये बात हमारे पूरे दिन के लिए है। चाहे आप ब्रेकफास्ट करें, चाहे आप दिन का खाना लंच करें या रात का खाना जिसे हम डिनर कहते हैं वो करें, आपको अपनी प्लेट्स खुद पिक करके सिंक में रख कर आनी चाहिए। This is a very good habit if you do so. So till now I have told you many good habits. कौन कौन सी बताई हैं? जैसे कि सुबह उठते ही ब्रश करो, रात को सोने से पहले भी ब्रश करो, ब्रश करने के बाद बाथरूम जाओ, वहां पे टॉयलेट यूज करो। फिर नेक्स्ट गुड हैबिट बताई कि टॉयलेट करके आपको फ्लश जरूर करना चाहिए, राइट। फिर अपने रूम को साफ सुथरा रखो, अपनी कवरिंग को फोल्ड करके रखो। फिर मैंने आपको बताया कि आपको रोज नहाना चाहिए और नहाने के बाद आपको हेल्दी ब्रेकफास्ट करना चाहिए। और उसके बाद नेक्स्ट गुड हैबिट है कि हम अपने बर्तन, अपनी प्लेट्स खुद उठाकर सिंक में रख के आए। नाउ एट स्कूल, अब देखिए ये जो अभी तक हमने गुड हैबिट्स पढ़ी हैं वो सारी हमारे घर पे जो हम होम में फॉलो करते हैं वो हैबिट्स की बात हुई है। अब हम पहुंच गए हैं स्कूल में, ठीक है। तैयार होने के बाद, ब्रेकफास्ट करने के बाद हम पहुंच गए हैं अब स्कूल में। तो स्कूल में कौन सी गुड हैबिट्स हैं जो हमें फॉलो करनी चाहिए? At school we should go out on the ground and play. Playing out gives us a chance to make friends and breathe fresh air. तो स्कूल में हमें ग्राउंड में, जो स्कूल का प्ले ग्राउंड होता है, वहां जाकर खेलना चाहिए। खेलने से क्या होगा? खेलने से एक तो हमें नए नए फ्रेंड्स बनाने का मौका मिलता है और हम फ्रेश एयर भी ब्रीथ करते हैं। और फ्रेंड्स, इससे और भी फायदा होता है खेलने का। क्या? It also keeps us fit and healthy. When we play we remain physically fit and healthy. Physically क्या, मेंटली भी हम फिट रहते हैं।
जब भी हम खुली हवा में जाके खेलते हैं, फ्रेंड्स बनाते हैं, तो उससे हम तंदुरुस्त रहते हैं, हम हेल्दी रहते हैं। और ये सिर्फ स्कूल के लिए नहीं है फ्रेंड, आप अगर घर पे भी जब आप इवनिंग में आपको बाहर जाना चाहिए, आउटडोर एक्टिविटीज करनी चाहिए, पार्क में जाके खेलिए, वो भी एक गुड हैबिट है। Now after returning home we should wash our hands and face so that all the dirt is washed away. और अब स्कूल से वापस आने के बाद घर पर आके हमें सबसे पहले अपने हैंड्स और फेस को वॉश करना चाहिए, जिससे जो भी मिट्टी है, धूल है, जर्म्स हैं, वो सब हट जाएं। We should always say thank you to the person who helps us और गिव्स अस समथिंग. ये चीज मैंने अभी जब ऊपर आपको पोएम एक्सप्लेन करी है, जब भी बताया था कि अगर कोई हमारी हेल्प करता है या हमें कुछ देता है तो हमें उसको thank you बोलना चाहिए, ठीक है। तो ये काफी सारी गुड हैबिट्स अभी तक मैं आपको बता चुकी हूँ। अब और क्या है ये भी देखते हैं। We should always throw the garbage in dustbin only. Yes, जैसे कि आप इधर देख रहे हैं, ये बच्चा जो गार्बेज है उसको डस्टबिन में डाल रहा है। तो हमें भी ये गुड हैबिट फॉलो करनी चाहिए कि हमें जो गार्बेज है, चाहे वो घर में ही क्यों ना हो, आप अगर घर में भी कुछ यूज कर रहे हैं, जो कूड़ा है वो आपको घर के डस्टबिन में जाके डालना चाहिए। इसी तरह से जब हमने अपने घर का गार्बेज बाहर उसको क्लीन आउट करना है तो बाहर जो डस्टबिन रखा है या जो स्वीपर आता है उसी को देना चाहिए गार्बेज। ये नहीं है कि हम रोड पे थ्रो कर दें, no, that is wrong. So friends, these were some of the good habits we should follow. तो ये मैंने आपको अभी कुछ गुड हैबिट्स बताई हैं जो हमें डेली में अपने फॉलो करनी चाहिए। Now let's see the habits which are not good. अब हम बात करेंगे उन हैबिट्स की जो अच्छी नहीं है, जिन्हें हम कहते हैं bad habits. So we should never follow bad habits. Good habits हमें फॉलो करनी है, पर बैड हैबिट हमें नहीं फॉलो करनी, वो हमें बिल्कुल भी डेवलप नहीं करनी है। So let's see such habits. While eating, we should never talk. First finish the food and then talk. तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स, जब भी हम खाना खाते हैं हमें खाना खाते हुए बात नहीं करनी चाहिए। पहले अपना फूड फिनिश करें और फिर हमें बात करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बैड हैबिट है, it is a very bad habit to pick our nose. Always use a handkerchief to clean it. हाँ फ्रेंड्स, तो इधर कह रहे हैं कि जब भी हमें अपनी नोज क्लीन करनी चाहिए तो हमें उसके लिए हैंकरचीफ यूज करना चाहिए। ऐसे हमें अपनी नोज पिक नहीं करनी चाहिए, उसको ऐसे क्लीन नहीं करना चाहिए। It's a bad habit. तो always use a handkerchief to clean it.
And when we are coughing or sneezing, always cover the mouth with handkerchief so that germs don't spread around. और जब हम कफ कर रहे हैं, यानी जब हमें खांसी आ रही है या हम स्नीज कर रहे हैं, यानी हमें छींक आ रही है, तो हमें अपने माउथ को कवर करना चाहिए। किससे? हैंकरचीफ यानी हैंकी से, जिससे कि जर्म्स जो हैं वो फैले ना, स्प्रेड अराउंड यानी वो आसपास फैले ना and other people they don't fall sick. Therefore we should always carry a handkerchief with us. तो इसलिए हमें हमेशा एक हैंकरचीफ अपने साथ कैरी करना चाहिए। अब इधर देखिए, ये बहुत ही प्यारी पिक्चर्स इधर लगाई हुई हैं जिनसे हमें इन हैबिट्स के बारे में पता चल रहा है। Use a handkerchief to clean nose. तो जैसे अभी बताया कि अपनी नोज को क्लीन करने के लिए हैंकरचीफ यूज करना चाहिए। Cover your mouth while sneezing. इस पिक्चर से पता चल रहा है that we should cover our mouth, चाहे हम स्नीज मतलब नोज को और माउथ को कवर करना चाहिए जब हम स्नीज और कफ करते हैं। And we should never talk while eating food. जब हम खाना खा रहे हैं तो हमें बात नहीं करनी चाहिए, खाना खाने के बाद बात करनी चाहिए, right? Our eyes are sensitive and thus we should not watch a lot of TV, mobile phones or tablets. Hmm, friends, this is very important कि हमारी जो आंखें हैं वो बहुत सेंसिटिव हैं। सेंसिटिव यानी कि वो बहुत जल्दी खराब हो सकती हैं अगर हम उनकी देखभाल नहीं करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें ज़्यादा टीवी, मोबाइल फोन या टैबलेट्स नहीं देखने चाहिए। Use them for 15 or 30 minutes in a day. 15 to 30 minutes, yes. हमें ये जो जितने भी स्क्रीन टाइम है, जिनसे जैसे कि टीवी, मोबाइल फोन, टैबलेट, इनको सिर्फ हमें पूरे दिन में सिर्फ 15 से 30 मिनट यानी हाफ एन आवर तक आप देख सकते हैं। उसके बाद वो हमारी आईज को हार्म पहुंचाती है। This way we get enough time to play outdoors and our eyesight remains healthy. तो अगर हम इन सब चीजों पे कम लगेंगे तो हमारे पास इनफ टाइम यानी ज्यादा टाइम होगा खेलने के लिए। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था कि हमें बाहर खेलने जाना चाहिए, चाहे आप स्कूल में खेलें, चाहे आप घर आके अपने घर के बाहर पार्क में खेलें। उससे क्या होता है कि हमारी आईज तो आईसाइट यानी हमारी जो देखने की क्षमता है वो तो सही रहती है, हम पूरे ओवरऑल हमारी हेल्थ भी बहुत अच्छी रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखिए ज्यादा टीवी, मोबाइल फोन और टैबलेट्स पे नहीं लगिए, खेलने पे ज्यादा ध्यान दीजिए rather than being you know stuck to these screens. So friends, these were some of the bad habits which I told you कि आपको क्या नहीं करना चाहिए। So friends, I really enjoyed teaching this chapter, Good Habits and Bad Habits. If you also enjoyed this video, then do like it. Thanks for watching. See you in the next video. Bye-bye.